हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग होली के पहले आपको लगातार झटके दिए गए थे, सभी परीक्षाओं को रद्द कर दिया गया था। अब उसके बाद UPSSSC के पास एक ही मात्र परीक्षा एजेंसी बची है, जिसके की टेंडर की प्रक्रिया अब होली के बाद ही शुरू हो पाएगी। होली के बाद टेंडर की प्रक्रिया शुरू होने, उसको पहले टेंडर निकालने, उसके बाद टेंडर की प्रक्रिया, फिर बोली लगाने आदि से संबंधित इन सभी कार्रवाई में कम से कम दो से ढाई महीने का वक्त लगता है। तो दो से ढाई महीने का मतलब आप ये समझ लीजिए कि आपकी अब कोई भी परीक्षा जून के पहले शुरू नहीं होगी। जो लोग ये कह रहे हैं कि आपकी जून में परीक्षा, मई में परीक्षाएँ फिर से हो जाएँगी, रिशेड्यूल कर दी जाएँगी, तो हम आपको बता दें कि मई में कोई परीक्षाएँ नहीं होगी, अब जून के पहले कोई भी परीक्षा नहीं होगी। और यहाँ पे हम आपको ये भी बता दें कि जून में भी पंद्रह जून के पहले केवल पाँच प्रतिशत ही चांस है कि कोई भर्ती परीक्षा शुरू हो पाए। हालाँकि जो बड़ी अपडेट ये मिल रही है आप सभी के लिए कि जो यूपी ट्रिपल एस सी जो नई एजेंसी चुनने के बाद उसमें सभी परीक्षाओं का शेड्यूल जो है एक महीने के अंदर जितनी भी पुरानी पेंडिंग परीक्षाएँ हैं उसको करा लेगा। यानी कि किसी भी भर्ती परीक्षा के लिए आपको समय नहीं मिलेगा इसके बाद जब नई एजेंसी का चयन होगा, क्योंकि दोबारा काफ़ी लंबा प्रोसेस है इन सब चीज़ों का और समय आयोग के पास कम है और सरकार के पास भी कम है। तो इन सब में ये मत सोचिए कि आपको बहुत समय नोटिस दो महीने पहले दे दी जाएगी, उसके बाद परीक्षा होगी। अब ऐसा कतई नहीं होने वाला है। बहुत शॉर्ट नोटिस पे आपकी परीक्षाएँ अब होंगी, जैसे कि पहले होता था 2016 में पंद्रह दिन पहले आपका या तो एडमिट कार्ड ही डायरेक्ट आ जाते थे परीक्षाओं के। हालाँकि अभी नई सरकार में तो एक महीने पहले आपको कम से कम सूचित कर दिया जाता था, लेकिन अब यहाँ पे चीज़ें बदल रही हैं, क्योंकि ना तो सरकार के पास समय है, ना तो आयोग के पास समय होगा। हालाँकि आयोग के पास इस समय समय ही समय है, चाहे तो वो पुरानी परीक्षाओं को क्लियर करा सकता है, लेकिन नहीं, उसको नहीं कराना है। इन सब का कारण हम आपको सेपरेट बताएँगे। लेकिन फ़िलहाल एएसओ, फॉरेस्ट गार्ड, बोरिंग, इन सभी की परीक्षाएँ, लोअर मेंस आदि की परीक्षाएँ, जेई की परीक्षाएँ अब आपको पंद्रह जून के बाद ही देखने को मिलेंगी। हालाँकि पंद्रह जून, अगर ये शेड्यूल पंद्रह जून, अगर एजेंसी समय से मिल गई तो पंद्रह जून से आपकी परीक्षाएँ शुरू होके लगभग जुलाई तक में सारी परीक्षाएँ को ख़त्म करा लिया जाएगा। ये यूपी ट्रिपल एस सी अब रणनीति बना रहा। फिलहाल इस पर कितना कामयाब होगा आयोग, कितनी पुरानी रणनीतियों पे कामयाब हुआ है, ये तो आप सभी अच्छे से वाकिफ़ हैं, परिचित हैं। तो ये रही आप सभी के लिए अपडेट यूपी ट्रिपल एस सी की पुरानी परीक्षाओं संबंधित। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।